तो हे गाइस, कैसे हैं आप सब? तो यहाँ पे Xiaomi ने फाइनली लॉन्च कर दिया 11i को और 11i hypercharge को, और मुझे दोनों फोन्स में से जो बेटर चॉइस लग रही है वो 11i लग रही है, क्योंकि सिर्फ बैटरी और चार्जर का फर्क है और मुझे लगता है वैल्यू फॉर मनी थोड़ा सा रहेगा 11i। बट आज हम यहाँ पे कंपैरिजन करने वाले हैं Realme के GT Master Edition के साथ, क्योंकि ये जो फोन है ऑफर्स के साथ काफी कम में मिल जाता है। तो दोनों की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे जो इंट्रोडक्टरी प्राइस है वो है 11i का 21,500। कैसे? क्योंकि आप SBI के ऊपर 2000 का ऑफ ले सकते हो क्रेडिट कार्ड पे, एंड वैसे भी पंद्रह सौ रुपए का ऑफ मिल रहा है फ्लिपकार्ट के ऊपर अगर आप पहली सेल में इस फोन को लेते हो तो। तो मतलब 21,500 काफी सही प्राइस है। बट देखा जाए पच्चीस हजार में मेरे को इतना मतलब बहुत ज्यादा बढ़िया प्राइस नहीं लगा, बट 21,500 में बैंग ऑन डील है। पर जब आप Realme GT me को देखोगे ना, जब वो सेल्स वगैरह आती है तो ये फोन भी बीस हजार में मिल जाता है, और इतना कड़क स्मार्टफोन है तो यहाँ पे कंफ्यूजन तो क्रिएट होगी ना। तो चलो दोनों को कंपेयर करते हैं और देखते हैं हमें कौन सा खरीदना चाहिए। स्टार्टिंग विद द डिजाइन, दोनों के काफी डिफरेंट से डिजाइन है। Xiaomi आपको ग्लास बैक देता है एंड फ्लैट फ्रेम के साथ आता है, काफी सही सा और रिफ्रेशिंग सा लुक है Redmi का, यहाँ मैं कहूँ Xiaomi का। बट यहाँ पे ये जो फोन है बड़ा कमाल का लग रहा है। बट अगर आप GT me को देखोगे तो वो भी काफी सुंदर फोन है। वैसे तो प्लास्टिक सा मटेरियल है, बट यहाँ पर ना दो तरह के फिनिश मिल जाते हैं। एक ग्लॉसी वाला फिनिश देखने को मिल जाता है जो कि मेरे पास मेरे डैड यूज कर रहे हैं, एंड ऑल्सो यहाँ पे एक सूटकेस डिजाइन आता है, वो थोड़ा सा डिफरेंट फीलिंग के साथ आ जाता है और वो थोड़ा काफी अलग सा फील करता है, मतलब आपको ऐसा ना और कोई दे नहीं रहा। एंड मुझे पर्सनली सूटकेस डिजाइन काफी पसंद आया था, कुछ डिफरेंट है यार, मतलब बाकी सबसे अलग सा लगता है। अब यहाँ पर ना एक चीज ही बोलूंगा कि हमारा जो Xiaomi फ्लैट फ्रेम के साथ आ रहा है ना, वो बहुत से मेजोरिटी ऑफ लोगों को अनकंफर्टेबल फील कराएगा। अभी सिर्फ यही एग्जांपल नहीं है रही, आईफोन 13 को भी देखोगे ना तो यूजर्स ने बोला है कि अनकंफर्टेबल लगता है थोड़ा सा। एंड जैसे कि मैं देख रहा हूँ कि Realme ME जो है वो राउंड आता है और मैंने उसको चलाया भी है, सो मेरे को वो थोड़ा सा ज्यादा बेटर लगता है पकड़ने के लिए। जहां तक फ्लैट के बारे में बात करें ना, उन लोगों को पसंद आएगा जो चाहते हैं उनका फोन अपने पैरों पे खड़ा हो जाए। बट ओवरऑल यहाँ पे डिजाइन एंड ये जो इन हैंड फील है वो पर्सनल प्रेफरेंस होती है, आप खुद डिसाइड कर सकते हैं आपको ग्लास बैक के साथ जाना है, फ्लैट एजेस के साथ जाना है, या फिर आप सूटकेस लेना चाहते हो। बट पॉइंट्स तो थोड़े से देने बनते हैं Xiaomi को ग्लास बैक के लिए। नाउ यहाँ पे अगर मैं डिस्प्ले के बारे में बात करूं तो बहुत ज्यादा बड़ा अंतर नहीं है, आपको थोड़ा सा Realme जो है वो थोड़ा हैंडी लगेगा क्योंकि 6.4 इंचेस के डिस्प्ले है, बट यहाँ पे Xiaomi 6.7, 6.67 इंचेस, मतलब ऑलमोस्ट 6.7, पर काफी बड़ी डिस्प्ले। तो अगर आप यहाँ पे बड़ी डिस्प्ले चाहते हो तो आई थिंक वो Xiaomi के साथ जाएगा। अगर आपको एक हैंडी, एक थोड़ा थोड़ा छोटा फॉर्म फैक्टर वाला फोन चाहिए तो Realme है। बट यहाँ पे दोनों में ही 120 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है एंड Realme का सुपर एमोलेड सैमसंग का है। Xiaomi ने कुछ नहीं बताया कौन सा पैनल यूज कर रहे हैं, बट दोनों में ही ब्राइटनेस लेवल काफी अच्छी है, आउटर विजिबिलिटी वगैरह कोई दिक्कत नहीं आने वाली। दोनों की डिस्प्ले काफी हद तक सिमिलर सी है, बस वही आपको छोटा बड़ा देखना है आपको क्या पसंद है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो दोनों में ही काफी कड़क से प्रोसेसर लगाए गए हैं। GT me देखोगे तो उसके अंदर स्नैपड्रैगन 778G आता है जो कि काफी ज्यादा बढ़िया प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन का, और इसमें हमने गेमिंग भी करी है, गेमिंग एकदम मक्खन मलाई हो जाती है, बहुत मजा आता है। और यहाँ पर अगर बात करेंगे हम Xiaomi की तो यहाँ पे डायमेंसिटी 920 देखने को मिल रहा है, और डायमेंसिटी 920 एक नया प्रोसेसर है पर खराब नहीं है, बहुत ज्यादा बेहतरीन प्रोसेसर है। बट अगर आप नेक टू नेक कंपैरिजन करेंगे 778G और 920 को, तो डेफिनेटली अभी भी 778G थोड़ा आगे है। चाहे बात करें लॉन्ग टर्म गेमिंग की, चाहे बात करें बैटरी कंजम्पशन की, और भी काफी सारी चीजें, स्नैपड्रैगन 778G एक चैंपियन एसओसी है। यहाँ पे सबसे बड़ा अंतर पता कहाँ पड़ेगा, वो है यूआई का। अभी आपको यूआई जो है ना वो miui 12.5 देखने को मिलती है Xiaomi के अंदर, और यहाँ पर Realme 2.0 देखने को मिल जाती है Realme GT me के अंदर। अर्ली एसेस आ चुका है, अगर आप लेना चाहते हो 3.0 भी चला सकते हो, एंड्रॉइड 12 का मजा ले सकते हो, तो मतलब कि अर्ली एसेस में आ चुका है। हाँ वो बीटा वर्जन है, ऐसे नहीं कह रहा कि आप करो ही करो क्योंकि थोड़े बहुत बग्स होंगे, बट ओवरऑल मैंने दोनों यूआई को देखा है, realme ui काफी ज्यादा स्टेबल हो चुका है miui के मुकाबले में, और मेरे को GT me बहुत मजा आता है चलाने में। सो मैं डेफिनेटली सॉफ्टवेयर को थोड़ा सा Realme को देना चाहूंगा कि हाँ realme ui better है, और Realme 3.0 मैंने चला लिया यूआई, मुझे काफी सही लग रहा है। इवन कि GT Neo 2 पे भी चला रहा हूँ, वो बहुत सही लग रहा है। थोड़े बग्स हैं क्योंकि अभी बीटा वर्जन में है, बट ये स्टेबल आ जाएगा ना, मस्त चलेगा। चलिए कैमरास के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। Realme GT me का कैमरास इतने अच्छे नहीं थे जिस प्राइस पे ये आया था, कुछ सत्ताईस अट्ठाईस हजार में, बट आपको ऑफर्स में ये फोन देखने को मिल जाता है बीस इक्कीस हजार रुपए में जब ये सेल वगैरह आती है, और उसके हिसाब से ये जो कैमरास परफॉर्म करते हैं वो बहुत अच्छे परफॉर्म करते हैं। इसके अंदर 64 मेगापिक्सल का कैमरा लगा हुआ है विच इज रियली अमेजिंग, और बाकी अल्ट्रा वाइड वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं, आपको कलर्स अच्छे मिलेंगे, आपको डायनामिक रेंज अच्छी मिलेगी। Realme की मेरे को एक चीज अच्छी लगती है कि डायनामिक रेंज बहुत ही बढ़िया होती है, बाकी कलर्स वगैरह हम बाद में ट्वीक कर सकते हैं, बट द थिंग इज यहाँ पे डिटेलिंग भी बहुत अच्छी आती है एमी के अंदर, तो मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ कि कैमरास इसके अच्छे हैं अगर आप बीस इक्कीस हजार में इसको परचेस कर पा रहे हैं। बट Xiaomi के कैमरास ऑलमोस्ट हमें पता है कि काफी अच्छे आते हैं इस प्राइस के ऊपर, बट हमें एग्जैक्टली नहीं पता ये जो 11i का कैमरा है वो कितना अच्छा होगा और क्या ये GT me से बेटर होगा। 108 मेगापिक्सल्स है, बट लेट्स सी जब ये रियल टेस्टिंग होगी फिर पता चलेगा। बाकी मेगापिक्सल्स अगर हम सेल्फी कैमरे में बात करें तो वहां पे भी 32 मेगापिक्सल है Realme में, ठीक है सेल्फी काफी सही है, बट Xiaomi का अभी पता लगना बाकी है, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर है। तो चलिए बैटरी के बारे में बात करते हैं, तो आपको जो GT me दे रहा है वो 4300 mAh की बैटरी दे रहा है और 65 वॉट का चार्जर दे रहा है। कॉम्बिनेशन बड़ा तगड़ा है, मैंने टेस्ट किया था, चार्जिंग टेस्ट बनाया था, सो काफी सही था। बट Xiaomi यहाँ पे बाजी मारेगा क्योंकि 5160 mAh की बैटरी, बड़ी बैटरी देखने को मिल रही है और बैटरी बैकअप काफी अमेजिंग हो सकता है, और यहाँ पे 67 वॉट का चार्जर देखने को मिल जाएगा। बट एक चीज क्लियर करना चाहूंगा, आज तक जितना भी हमने देखा है बैटरी को, क्योंकि miui काफी ज्यादा बैटरी को ज्यादा कंज्यूम करती है, तो 5000 mAh की जब हम Xiaomi की बात करते हैं ना, तो वो काफी इक्विवेलेंट सी होती है 4500 mAh Realme के साथ। अब इन दोनों में क्या केस रहने वाला है ये तो टेस्टिंग जब होगी 11i की तब पता चलेगी, but still I am saying कि कोई मिरेकल नहीं होने वाला, तो दोनों में कॉम्बिनेशन काफी डिसेंट से मिलते हैं। अभी आपको एक और चीज देखनी होगी कि आपको GT me का अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए या फिर Xiaomi का ये वाले फोन का स्टीरियो स्पीकर्स चाहिए, यानी कि GT me में स्टीरियो स्पीकर नहीं आते, डुअल बाजे नहीं आते। और मैं यहाँ पे डेफिनेटली कहूंगा, मैं अगर एक चीज को सेक्रीफाइस करना चाहूंगा फोन में तो मैं यहाँ पे स्टीरियो स्पीकर्स रखूंगा और अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर को जाने दूंगा, साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर ठीक रहते हैं। बट हाँ, जिनको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर बहुत पसंद है, जस्ट लाइक मी, मुझे भी बहुत पसंद है, बट स्टीरियो स्पीकर्स मेरे लिए थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बट आपके लिए इतने इंपॉर्टेंट ना हो, आप मोनो के साथ काम चला सकते हो। अगर आप हर वक्त ब्लूटूथ ईयरफोन्स पहन के रखते हो, स्पीकर का यूज ही नहीं है, फिर कोई दिक्कत ही नहीं है। और दोनों में 3.5 mm का जैक देखने को मिल जाता है, बट Xiaomi में एक एक्स्ट्रा चीज मिलती है, वो है IR blaster, जो कि आपको Realme provide नहीं करेगा। तो भाई ये दोनों के दोनों फोन्स जो कि मैंने आपको डिफरेंसेस बता दिए। अब ओवरऑल अगर आप देखें ना तो यहाँ पे Xiaomi का फोन अगर आप पच्चीस हजार में खरीदने जा रहे हो ना तो यहाँ पे मैं कहूंगा थोड़ा सा ओवर प्राइस है। चाइना में बड़ा सस्ता लॉन्च किया सत्रह हजार पांच सौ रुपए का, यहाँ पे आया पच्चीस हजार रुपए का। बट हाँ, अगर आप फर्स्ट सेल में SBI के कार्ड के साथ लगा के अगर आप इसे इक्कीस हजार पांच सौ में ले लेते हो तो I think बहुत जबरदस्त डील बन जाती है। बट आपके पास SBI नहीं है, तेईस पांच सौ में ये फोन पड़ रहा है और Realme GT ME जो है वो आपको सेल के अंदर बीस हजार का मिल जाता है, तो मैं डेफिनेटली GT ME को थोड़ा सा प्रेफर करूंगा। ओवरऑल देखा जाए तो Xiaomi का ये फोन थोड़ा सा बेटर है GT ME से ऑन पेपर एटलीस्ट। बट बात वही है कि आप किस प्राइस के ऊपर ले रहे हो, इक्कीस पांच सौ में ले रहे हो फिर तो यार डेफिनेटली मैं कहूंगा Xiaomi आप परचेस कर लो। बट इक्कीस पांच सौ में आप नहीं ले पा रहे हो बट आपको GT ME जो है वो सेल में मिल रहा है बीस हजार का या बीस पांच सौ इक्कीस हजार का, फिर मैं डेफिनेटली कहूंगा हल्का फुल्का सेक्रीफाइस करके आप GT ME के साथ जा सकते हैं। सो I hope आपको थोड़ी सी कंफ्यूजन दूर होएगी जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। सो, अगर आप यहाँ पे Xiaomi plan कर रहे हो तो 12 जनवरी को ले पाओगे 12 बजे, आपकी ये वो तो मर्जी है, बट ME तो कभी भी ले सकते हैं और जब भी सेल में आ रहा है तो ऑफ मिल जाएगा। सो गाइस हाँ, मैं काफी इंप्रेस्ड हूँ 11i से। थोड़ा प्राइस ज्यादा कर दिया है, मुझे लगता है प्राइस थोड़ा कम होना चाहिए था, बाईस तेईस का लाते और उसके बाद यहाँ पे अगर ऑफर लगता और वो बीस हजार के नीचे मिल जाता तो मेरे हिसाब से काफी सही था। हाइपर चार्ज मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं कर रहा सिर्फ 120 वॉट के लिए, क्योंकि मेरे को कॉम्बिनेशन ज्यादा अच्छा लगा Xiaomi का। सो गाइस I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी यार, थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर से करिएगा एंड कमेंट्स आपके लिए खुले हुए हैं, आप अपना फेवरेट स्मार्टफोन बता सकते हैं कि आपको कौन सा फेवरेट मन लगा, मतलब दोनों में से कोई एक तो ज्यादा अच्छा लगा ही होगा ना। सो मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना अपने चैनल के रखिए ख्याल, किस man always take care guys, love you and be safe यार। कोरोना फिर से केस बढ़ रहा है, बहुत गलत हो रहा है यार।